मैं यहाँ चर्चा करना चाऊंगा यह किसानों के साथ जो क्रोप इंसुरेंस के नाम पर पिछले कई सालों से जो ख्षल होता जा रहा है हम राजस्तान की बात करें राजस्तान में 2014 से पहले वेदर बैस इंसुरेंस थी मौसम आधारित इंस्वरेंस उस समय हमने इस इंस्वरेंस पॉलीशी का गंभीरता से अध्यान किया और चूरू जीले के अंदर किसानों का एक अंदोलन चला उस अंदोलन की बदोलत हमने चूरू जीले में खरीफ रबी दो जार तेरा बारा तेरे का दो सो गुनतिस करोड रूपए का कलेम चूरू जीले के किसानों को दिलवाया उसके बाद में तेरे चूरू जीले के सवाल के उंपर हमारा फिर अंदोलन चला तारा नगर, राजगर सरदार सहर चुरुजीले के अंदर और फिर दुबारा च्छान में करोड रुपए राजस्तान चुरुजीले के किसानों को अमने दिलवाया उसके बाद में बिमा कमपनियों की डिमांड के उपर केंदर सरकार और रज्य सरकार ने उस इंस्वरेंस पॉलिशी को चेंज करते हुए दुबारा जो पॉलिशी नहीं जो मोदी गौवर्मेंट बनी उन्होंने जो पॉलिशी लेका है वो क्रॉप कटिंग इंस्वरेंस जो लेका है क्रोब बेस इंश्रेंस उसके अंदर जो जिस तरीके का स्केम है किसानों के साथ जिस तरीके का चल है सरकारें अनुदान के तोर पर बिमा कंपनियों को बहुत बड़ी किसान देगा और बाकी 98% रज्य सरकार और केंदर सरकार देगी इसका मतलब यह है कि 1000 करोड रूपए सालाना सरकारें केंदर सरकार और रज्य सरकार बिमा कंपनियों को अनुदान के तोर पर बतोर प्रीमियम देती है उसका हस्र क्या है किसान को इसके बदले में क्या मिल रहा हमारा अभी आंदोलन चल रहा है चुरू जिले के अंदर, हनमानगड के अंदर, गंगानगर और जूझनू के अंदर, राजस्तान के अंदर आप देखेंगे अभी खरीफ 2016 का प्रीमियम जो बिमा कंपनियों को रज्य सरकार के अंदर सरकार और किसान का जो शेर है वो अधिले जो तारानगर उपखंड है, ब्लोक है, तैसिल है, उसका 40 क्रोड रुपे है, इसी तरीके से रभी 2016 का प्रीमियम जो सरकार और किसान का बिमा कंपनियों के पास गया, वो लगबग 60 क्रोड रुपे है और कलेम के तोर पर चुरू जिले के किसानों को 23.95 क्रोड हमने अनुमानगर के अंदर खरीब 2016 का 161 क्रोड रुपे किसानों को जो फसल खराबा हुआ उसका हमने आंदोलन के बाद लंबे संगर्ष के बाद दिलवाया है, रभी का वहां पर 19.90 क्रोड रुपे है, जिसमें अकेली बादरा उपखंड जो है, उसमें 19.90 में से 13 रुपे उसमें 57 क्रोड रुपे अकेली बादरा तैसील का है, इसका मतलब यह है कि पूरे देश के लिवल के उंपर बहुत बड़ा किसानों के साथ ख्षल कपट है, वो चल रहा है, सरकार की मिली बक्ती से चल रहा है, जहां पर किसान जागरू का पड़ा लिखा है, जिसन इनकी प्रोस्पेक्ट को, इनके विवरनिका अधिसूचना को, इनके ट्रम एंड कंडिसन को समझा है, और उसके मताबिक खराबे की गिरदावरी और क्रॉप कटिंग करवा लेता है, वहां पर किसान अंदोलन के बल पे कुछ भी आसिल कर सकता है, लेकिन जहां पर गिरदा प्रावदान सरकार ने रखे हैं, वह तमाम अटाये जाएं, और जो इतनी बड़ी अमाउंट प्रीमियम के तोर पर बिमा कंपनियों को दी जा रही है, सबसे अच्छात यह होगा कि इन्सूरेंस पॉलिशी को खतम करके वह अमाउंट किसान को अनुदान के रूप में इन्सूरेंस में चाह करके आ गई है, इसका मतलब यह है कि बोले बाले सिदे साधे किसान को विमा कंपनियों लूटना चाहती है, किसानों को भी इस तमाम पॉलिश्यों को समझना चाहिए, हमारा आज भी अंदौलन चूरू में चल रहा है, यह जो अमाउंट मैंने आपको